दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि आपका हरियाणा जुडिशरी एग्जामिनेशंस की तैयारी आपकी जो है वो बहुत ही बेहतरीन चल रही होगी और उसी सिलसिले में in the connection of the Haryana judiciary examinations मैं आपके लिए important MCQs Haryana local laws के हैं, जो जितने एमसीक्यूज हैं वो आपके सामने लाया हूं। आप बस 10 मिनट आप हमें दे दो and we will try our level the best to include all the important questions from the Haryana Urban Control of Rent and Eviction Act 1973। तो रेंट जो रिलेटेड जो लॉ है हरियाणा का, उससे संबंधित क्वेश्चंस आपके सामने मैं रखने जा रहा हूं। बस कोशिश करूंगा कि छोटी वीडियो बने और उसी में सब कुछ आपका हो जाए। तो भाई बने रहिए इस चैनल के साथ। अगर आप फर्स्ट टाइम हैं तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और शेयर करिए, और कमेंट में कमेंट भी आप कर सकते हैं कि और आपको किस टॉपिक पे वीडियो चाहिए। अच्छा, इसके बाद हम लोग लीगल जीके पे भी एमसीक्यूज डिस्कस करूंगा, तो इसलिए मैं कह रहा हूं कि आप सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन जरूर प्रेस करो ताकि आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिल पाए। तो चलिए without wasting your time Haryana urban control of rent and eviction act 1973 पे जो इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज बनते हैं वो हम स्टार्ट करते हैं। और सब्सक्राइब मैं अगेन अगेन बोल रहा हूं, सब्सक्राइब जरूर करिए, इससे हमें मोटिवेशन मिलता है, हमें पता चलता है कि आप इंटरेस्टेड हो, तो हम उसी टॉपिक पे फिर वीडियोस लेके आते हैं। तो देखिए पहला क्वेश्चन है, Haryana urban control of rent and eviction act 1973 receive the assent of the government of Haryana on. अब आपको पता है कि ये स्टेट लॉ है, तो ऑब्वियसली बात है जो एसेंट मिला होगा वो प्रेसिडेंट से नहीं, गवर्नर गवर्नर जो पर्टिकुलर स्टेट का होता है वो एसेंट देता है, तभी वो स्टेट लॉ एप्लीकेबल होता है। तो भाई ये डेट पूछ सकते हैं आपसे, ठीक है, आप डी वाला आंसर कर देना, 25 अप्रैल 1973, ये हमारा जवाब हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, Haryana urban control and rent and eviction act 1973 is act, act number देखो पूछा है, अगर अगर याद करना आपको याद कर लो तो, लेकिन बहुत मुश्किल लग रहा है इस टाइप के क्वेश्चन अब कम ही आ रहा है, तो ठीक है कभी पूछा था तो इसलिए हमने इंक्लूड कर दिया, लेकिन सी है, आप ये याद कर लीजिए, ग्यारहवां एक्ट है 1973 का। चलो भैया नेक्स्ट क्वेश्चन क्या हो गया, मार्क द इनकरेक्ट स्टेटमेंट। अब क्या क्या होता है, कभी कभी ना आप कंफ्यूज हो जाते हो, आप पहले ढंग से पढ़िए कि वो इनकरेक्ट पूछ रहा है कि करेक्ट स्टेटमेंट पूछ रहा है। तो इनकरेक्ट स्टेटमेंट पूछ रहा है, हरियाणा अर्बन एक्ट आपने पढ़ लिया 1973, उससे संबंधित गलत स्टेटमेंट क्या है। देखो पहला स्टेटमेंट है act extends to all urban area in Haryana, तो ये तो मुझे भाई सही लग रहा है, नहीं भी लग रहा है, आप बताइए क्या आप कहेंगे। वो इनकरेक्ट पूछ रहा है ना, तो अगर मैं देखूं कि जब आप सबसे सेक्शन वन पढ़ेंगे तो सेक्शन वन में ये पूरी बात नहीं है, ए पार्टली करेक्ट है पार्टली इनकरेक्ट है, तो आप इसे इनकरेक्ट ही मानो मिला जुला के। बी वाला this act extends to all urban area in Haryana except cantonment area, हाँ ये पूरा सही है, ये पूरा स्टेटमेंट करेक्ट है। And the C one newly constructed buildings up to twenty years are exempted from the operation of act, ये भी गलत है, ये भी इनकरेक्ट है, क्योंकि यहाँ पे दस होना चाहिए। मैं आपको यहीं पे बता दूं, यहाँ पे दस होना चाहिए, है ना, जब आप एक्ट पढ़ेंगे तो यहाँ पे दस होना चाहिए, तो देख लेना आप। तो मिला जुला के ए और सी दोनों इनकरेक्ट है, तो अगर करेक्ट आंसर देखें डी है, both A and C incorrect है।
अच्छा, इस टाइप के क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है आपसे, वो कह रहा है मैचिंग करने के लिए, तो आप अगर सेक्शन 2 नहीं पढ़े हो अच्छे से याद कर लो, देखो एक दो क्वेश्चन फंस जाएंगे उसमें से। टेनेंट कहाँ पे है, टेनेंट कहाँ पे है भाई, टू एच में है। कंट्रोलर कहाँ पे है, I think controller to be में है जहां तक मुझे याद है। तो टेनेंट अब अगर मैं ऐसे एरो बनाऊं, टेनेंट टू एच हो गया, कंट्रोलर टू बी हो गया, लैंडलॉर्ड आपका है टू सी में I think. देखो बिल्डिंग तो आप मान के चलो कि टू ए में है बिल्डिंग, अब जब देखोगे तो बिल्डिंग आप याद कर लो टू ए में है, और लैंडलॉर्ड जो है टू सी में है। So this is the correct match of both the topics. तो अगर इसके हिसाब से मैं चलूं, ए का 2, बी का 3, तो ये वाला हमारा फंस रहा है, C is the correct option. चलो भाई नेक्स्ट क्वेश्चन, कंट्रोलर जो टू बी में कह रहा है डिफाइंड है हरियाणा अर्बन एक्ट में 1973 में, वो किसके द्वारा अपॉइंट होता है, नियुक्त होता है? तो हमारे पास चार ऑप्शन है, high court, state government, state government high court के कंसल्टेशन से, हाई कोर्ट के द्वारा, डिस्ट्रिक्ट जज के कंसल्टेशन से। तो भाई मिला जुला के बी वाला करेक्ट है, आपको भी पता होगा, आपने भी पढ़ा होगा, तो बी यहाँ पे सही है। बिल्डिंग डेफिनेशन से पूछ लिया, जो टर्म है बिल्डिंग जो डिफाइन है टू ए में, उससे पूछ लिया क्वेश्चन, वो कह रहा है डज not include. अब इसमें इंक्लूड क्या नहीं होता, तो आपको पता है कि room in a hotel, room in a hostel, boarding house, ये तीनों के तीनों इंक्लूड नहीं होते। तो जवाब हमारा डी हो जाएगा, जवाब हमारा यहाँ पे डी हो जाएगा कि D is the correct answer, D सारे सही हैं। बिल्डिंग टू ए में जो कह रहा है सेम क्वेश्चन बिल्डिंग से आया, वो कह रहा है क्या क्या इंक्लूड होता है। पहला क्वेश्चन क्या इंक्लूड नहीं होता, दूसरा क्वेश्चन क्या इंक्लूड होता है। तो आपको पता है कि land, godown, out houses, garden, lawns, wells, tanks, apartment to such building, ये भी इंक्लूड है, ये सब बिल्डिंग के पार्ट ही होते हैं, बिल्डिंग कहे जाते हैं। फर्नीचर भी, जो बिल्डिंग के फर्नीचर है वो भी, बिल्डिंग में जो फर्नीचर फिक्चर्स हैं, है ना, मशीनरीज है अगर इंस्टॉल्ड है अंदर, तो सब बिल्डिंग के पार्ट होते हैं, बिल्डिंग की परिभाषा में शामिल होते हैं। टू ए वाला आप जब पढ़िएगा तब आपको पता चलेगा। तो यहाँ पे मेरे हिसाब से डी वाला हो गया, ये भी सही है, ये भी सही है, both A and B. Next question, an authority exercising powers under the Urban Haryana Act 1973 shall have the same power of summoning, enforcing. वो कह रहा है देखो जो अथॉरिटी है जो इस एक्ट के तहत जो विटनेस को सम्मन करने का, विटनेस को अटेंडेंस करने के लिए इन्फोर्स करना है ना, एविडेंस प्रोड्यूस करना, कंपेल करना, वो सीपीसी में जैसा है पावर दिया गया है वैसे ही जो सीपीसी में सिविल जज के पास पावर होता है, सिविल कोर्ट के पास पावर होता है, वही सेम पावर इनके पास होता है। ये कहाँ पे किस सेक्शन में लिखा है? तो देखो डायरेक्ट क्वेश्चन भी, वो डायरेक्ट सेक्शन पूछ रहे हैं, तो सेक्शन से डायरेक्ट क्वेश्चन भी आते हैं। तो ये सेक्शन 16 है जो 16 में बात करता है। मार्क द इनकरेक्ट, अब इनकरेक्ट इसमें पूछ रहा है, तो इनकरेक्ट अगर पूछ रहा है वो कह रहा है compensation and cost incidental to all before the controller, appellate authority और revisional authority shall be in the discretion of the controller, appellate authority या रिविजनल अथॉरिटी as the case में भी। ठीक है भाई। फिर कह रहा है fact that controller, the appellate authority और the revision authority has no jurisdiction to proceeding shall be a bar to the exercise of such power. देखो कह रहा है बी वाला, बी वाला मेरे हिसाब से गलत है, ऐसा नहीं है। यहाँ पे आप लिख लो ना shall no bar. Shall no bar का मतलब क्या हुआ? देखो कभी कभी होता है कि मान लो उस अथॉरिटी के पास।
देखो जो अपीलेट अथॉरिटी होता है या रिविजन अथॉरिटी होता है या कंट्रोलर होता है, उसके पास पावर होता है कि कॉस्ट लगा दे। अगर उस प्रोसीडिंग से रिलेटेड उनके पास पावर था या नहीं था, उनका जुरिस्डिक्शनल एरिया था या नहीं था, उससे नहीं मतलब होता, वो कॉस्ट लगा सकते, कॉस्ट की पावर उनके पास है। तो ये आप देख लेना भाई, बी वाला इनकरेक्ट है, ये गलत कह रहा है। Provision relating to execution of order passed under the Haryana Urban Act 1973 by the civil court having jurisdiction as if it were a decree or order of that court is। वो एग्जीक्यूशन ऑफ डिक्री वाला जब आप पढ़ोगे तो आपको पता होगा सेक्शन 18 में है कि execution of order passed by the Haryana, Haryana act के तहत कोई भी ऑर्डर पास होता है उसका एग्जीक्यूशन कैसे होगा। तो कहते हैं कि जो सिविल कोर्ट, सिविल कोर्ट के द्वारा वो एग्जीक्यूट चीजें की जाती हैं और ऐसे ही की जाएगी जैसे कि उस सिविल कोर्ट ने उस ऑर्डर को पारित करा। जैसे सिविल कोर्ट अपने पा, पा, पास किए गए डिक्री या ऑर्डर को निष्पादन करती है, निष्पादित करती है, एग्जीक्यूट करती है। इन द सेम वे अगर इस एक्ट के तहत कोई ऑर्डर पास किया जाएगा कंट्रोलर के द्वारा, अपीलेट अथॉरिटी के द्वारा, तो दैट डिक्री शैल बी या that order shall be executed by the civil court. ये बात लिखी है कहाँ पे साहब? ये बात लिखी है ए में। Power to transfer proceeding laid down in section 20 of Haryana Act 1973 is vested in, कहाँ पे power of transfer of proceeding, एक प्रोसीडिंग को ट्रांसफर किया जाता है सेक्शन 20 में, किसके पास पावर है? तो हाई कोर्ट कह रहा है, अपीलेट अथॉरिटी कह रहा है, कंट्रोलर कह रहा है, तो ये दोनों के पास पावर है। हाई कोर्ट के पास पावर है, हाई कोर्ट एक अपीलेट अथॉरिटी से दूसरे अपीलेट अथॉरिटी को ट्रांसफर कर सकते हैं प्रोसीडिंग, और अपीलेट अथॉरिटी एक कंट्रोलर से दूसरे कंट्रोलर को ट्रांसफर कर सकता है केस। तो ये डी वाला सही है, दोनों के पास ट्रांसफरिंग पावर है, ट्रांसफर कर सकते हैं किसी प्रोसीडिंग को। ऐसा सेक्शन 20 में लिखा है, आप 20 पढ़िएगा तब समझ में आ जाएगा आपको। Next question, landlord is bound to keep the premises in good condition and shall not cut off or withhold any of the amenities enjoyed by the tenant without just and sufficient cause. ये कहाँ पे लिखा है साहब? ये किसी सेक्शन में नहीं लिखा है। इसमें से 11, 12, 22 और नन ऑफ the above, तो इसमें नन ऑफ the above हो जाए क्योंकि ये सेक्शन 10 में, जहां तक मुझे याद आ रहा है सेक्शन 10 में है, तो आप सेक्शन 10, सेक्शन 10 देख लेना। तो उसमें लैंडलॉर्ड भैया किसी बिना जस्ट एंड सफिशिएंट कॉज से किसी भी अम्यूनिटीज को जो टेनेंट को दिया गया है वो विदहोल्ड नहीं करेगा, लाइट नहीं काटेगा, या जो भी है, पानी नहीं बंद करेगा। This these are the things जो सेक्शन 10 में आपको मिल जाएगा। The conversion of residential building into a non residential building in prohibited. ठीक है भाई, किसी भी रेजिडेंशियल बिल्डिंग को नॉन रेजिडेंशियल बिल्डिंग में नहीं कन्वर्ट किया जा सकता। कन्वर्ट करना है तो कंट्रोलर से लिखित में परमिशन लेनी पड़ेगी। ऐसा कहां पे लिखा है साहब? ऐसा बी में लिखा है, ऐसा आपको सेक्शन 11 में लिखा है, तो सेक्शन 11 आप पढ़ लीजिएगा। Section B is the correct answer. यहाँ पे देखिए कह रहा है कि हरियाणा अर्बन एक्ट 1973 का कौन सा सेक्शन है जो मैंडेट्स करता है हर लैंडलॉर्ड को और एवरी टेनेंट को ऑफ ए बिल्डिंग और rented land to submit all particulars prescribed in respect their form thereof. ठीक है भाई, दोनों जो है एक प्रिस्क्राइब फॉर्मेट में जो भी सबमिट करेंगे वो करेंगे। ये आपको कहीं सेक्शन 21 में मिलेगा, तो C is the correct option. बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं, लेकिन ठीक है, देख लो आप इसको।
Section of Haryana Urban Act 1973 which prescribe penalties for contravention of certain provision. हाँ थोड़ा देखो पेनल्टीज से रिलेटेड बातें इंपॉर्टेंट हो सकती है, ये किसी भी सेक्शन में ना 18 में है, ना 22 21 में है, ना 23 में। आई थिंक ये 22 में है पेनल्टीज, यस 22 में है। तो सेक्शन 22 पढ़ लेना भाई पेनल्टीज के रिगार्डिंग। देखो कभी कभी अमाउंट पूछ सकते हैं, अमाउंट वो कहता है सेक्शन 8 10 और ऐसे करके कहता है, एक सेक्शन और कोई है मुझे याद नहीं आ रहा, मैं देख ले रहा हूँ, देख के आपको बता दे रहा हूँ। वो कहता है इसका अगर वायलेशन करोगे तो आपको एक हजार रुपए तक पेनल्टी लग जाएगी, मैं आपको बता दे रहा हूँ बाईस में। हाँ वो कहता है कि आठ दस और ग्यारह अगर इन सेक्शंस का आप वायलेशन करोगे, कोई भी वायलेशन करता है तो आपको फाइन लगाया जा सकता है जो कम से कम एक हजार रुपए, मतलब एक हजार रुपए तक मैक्सिमम हो सकता है, ठीक है। फिर उसके बाद कहता है अगर आपने सेक्शन छह का वायलेशन किया है तो आपको कितने साल की सजा हो सकती है, आपको इंप्रिजनमेंट हो सकता है भैया, दो साल तक हो सकता है, या आपको फाइन लग सकता है, या आपको दोनों हो सकता है। तो दो पार्ट में पेनल्टीज का प्रोविजन जो सेक्शन 22 में अभी अभी हमने बातें की है, दो पार्ट में बांटा है। एक तो आप सेक्शन 8, 10, 11 इनमें से किसी भी सेक्शन का उल्लंघन करोगे, वायलेशन करोगे तो आपको एक हजार रुपए तक पेनल्टी लग सकती है, ठीक है भाई, फाइन लग सकती है। दूसरा कहता है अगर सेक्शन छह का उल्लंघन करोगे आप तो आपको दो साल तक की सजा मिल सकती है, या फाइन लग सकते हैं, या दोनों लग सकते हैं। तो ये बात याद रखिएगा। और पेनल्टीज में से एक क्वेश्चन बहुत बार पूछा है कि कभी भी कोई भी कोर्ट जो है इस बात का कॉग्निजेंस संज्ञान नहीं लेगी जब तक उस कोर्ट के पास जो है जो कंप्लेंट लिखित में ना की गई हो। लिखित कौन करेगा? लिखित में जो भी करेगा, मतलब लिखित में करेगा with the sanction of the controller, controller के सैंक्शन से, इजाजत से लिखित में आपने किया है कंप्लेंट, तब कोर्ट संज्ञान मिलेगी। या मान लिया कंट्रोलर ने एक रिपोर्ट बना के दिया लिखित में, कंट्रोलर खुद दिया है, तब तब कोर्ट जाके संज्ञान में लेते हैं कंप्लेन उस चीज को। तो ये भी एक बार क्वेश्चन पूछा है मुझे जहां तक याद आ रहा है, ठीक है जी। अच्छा देखिए जी, वीडियो लॉन्ग हो रहा है, वीडियो लंबी बन गई है, दस मिनट से ज्यादा हो गई है वीडियो, तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि यहीं तक आज रहने देते हैं पार्ट वन में। सेकेंड पार्ट हम लाएंगे आपके, अगर मुझे लगेगा कि आप अगर चाहते हो सेकेंड पार्ट, क्योंकि अभी पंद्रह क्वेश्चन और हैं हरियाणा अर्बन एक्ट 1973 पे हमारे पास, तो जल्दी से कमेंट करके बताइए, लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए, और हमसे बातें करने के लिए हमारे डिस्क्रिप्शन पे लिंक है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, इंस्टाग्राम का लिंक है और Telegram का लिंक है। सोशल मीडिया से हमारे साथ जुड़िए, कॉल भी कर सकते हैं, नंबर भी है, यू आर मोस्ट वेलकम. तो <laughs> हमें पता चलेगा कि भाई आप इंटरेस्टेड हो इस वीडियो में, तो सेकंड पार्ट इसका मैं ले आऊंगा। सो आपने अपना कीमती वक्त दिया, उसके लिए थैंक यू सो मच।